फाइनली Xiaomi ने HyperOS 1.5 जो है रिलीज करना स्टार्ट कर दिया है और ऑलरेडी जो है HyperOS 2.0 की जो है बीटा टेस्टिंग भी स्टार्ट कर दी है, जो कि आपको एंड्रॉइड 15 के साथ और 14 के साथ देखने को मिल सकता है। तो कुछ नए चेंजेस जो है एआई के अंदर उनके अंदर किए जा रहे हैं। तो कुछ एक नया अपडेट जो है गैलरी के रिलेटेड निकल के आया है, तो उसी अपडेट के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। मैं बताऊंगा क्या वो अपडेट है और किस तरीके से आप उसको अपने फोन में भी यूज कर सकते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये है पोको F6 और इसके अंदर हम चाइना का HyperOS 1.5 यहाँ पे यूज कर रहे हैं। तो एक काफी अच्छा अपडेट जो है यहाँ पे निकल के आया है, जो कि है गैलरी से रिलेटेड। गैलरी के अंदर जो है अब गैलरी एडिटर को अपडेट कर दिया गया है और काफी सारे जो है नए फीचर्स उसके अंदर अब देखने को मिले हैं। तो जैसे ही आप गैलरी एडिटर में जाते हैं तो आप, आप जानते ही होंगे काफी सारे फोन्स के अंदर यहाँ पे आपको एक मेनू का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें मैनेज प्लगइन्स का एक ऑप्शन है। अब आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक नया अपडेट जो दिया गया है ए आई एक्सपेंशन और ए आई इरेज 2.0 का। तो ये एक नया फीचर जो है यानी कि इसको अपग्रेड किया गया है और काफी चीजों को जो है इसके अंदर ऑप्टिमाइज किया गया है ताकि एआई की परफॉर्मेंस जो है आपको आगे चल के HyperOS के वर्जन में देखने को मिल पाए। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि एआई के काफी सारे फीचर जो है आगे चल के आपको Xiaomi के फोन्स में देखने को मिलने वाले हैं। मैं आपको एक चीज पहले ही बताता हूँ, ये फीचर जो है सभी फोन्स को देखने को नहीं मिलेंगे। जहां तक मेरा मानना है लो एंड डिवाइसेस में आपको एआई के फीचर्स जो है देखने को नहीं मिलने वाले हैं। तो अब जब फर्स्ट टाइम जो है आप इन एडिटर्स को यूज करने की स्टार्ट करेंगे तो आप देख पाएंगे आपको यहाँ पे पूछता है ये सिलेक्ट वर्जन, आपको प्रो मोड चाहिए कि स्टैंडर्ड मोड चाहिए। आप इसको मैनुअली भी यूज कर सकते हैं या फिर इनके एआई के प्रो फीचर्स भी अब यहाँ पे यूज कर सकते हैं, जो कि मैं आपको बताऊंगा एडिटर में ये किस तरीके से काम करते हैं। तो ये देखिए, सपोज कीजिए कि आपके पास कोई इमेज है जिसके आप एडिट सेक्शन में आप जाते हैं तो आप देख पाएंगे आपको कुछ इस तरीके के ऑप्शन मिलते हैं। प्लगइन जो है हमारा यहाँ पे अपडेटेड है, जो कि अराउंड जो है काफी बड़ा अपडेट इस टाइम देखने को मिला है। एट ट्वेंटी फाइव एम बी का अपडेट यहाँ पे देखने को मिला है। तो अगर आप क्रॉप पे जाएं तो आप देखेंगे आपको ए आई एक्सपेंशन यहाँ पहले भी देखने को मिलता था, बट इसके अंदर जो आप काफी सारे चेंजेस किए गए हैं, काफी अच्छे तरीके से ये काम कर रहा है। तो ये देखिए, आप कोई भी तरीके से किसी भी इमेज को एक्सपेंड कर सकते हैं और स्टार्ट के बटन पर टैप करते ही जो है ए आई जो है 2.0 यहाँ पे वर्किंग हो जाएगा और इस फोटो को एक्सपेंड कर देगा। आप इसके 4 से 5 जितनी भी कॉपीज बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसने क्रिएट किया है। अगर आप चाहते हैं कि आपको कुछ और चीजें भी इसके अंदर यूज करनी है तो और आप इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। तो ये देख पा रहे होंगे आपको सभी के सभी कॉपी जो है यहाँ पे शो करता रहेगा किस तरीके से ये काम कर रही है। तो ये देख पा रहे होंगे इसने फिर से एक्सपेंड कर दिया। जो पहली इमेज थी हमारी ऐसी थी, उसके बाद एक्सपेंशन करने के बाद और इसको आपको यहाँ पे देखने मिला है। कुछ और करना चाहें तो ये देखिए मैं एक और बार ट्राई करता हूँ। तो अब ए आई मोड जो है काफी अच्छे तरीके से जो है अब इस नए गैलरी एडिटर में यहाँ पे काम कर रहा है, जो कि काफी अच्छी बात है कि Xiaomi जो है धीरे धीरे जो है ए आई को यहाँ पे इंप्लीमेंट करते जा रहा है। और आप देख पा रहे हो कोई भी जो है आपको इसमें कोई डल रिजल्ट यहाँ पे देखने को नहीं मिलते हैं, काफी अच्छे रिजल्ट जो है ए आई जो है यहाँ पे आपको अब प्रोवाइड कर रहा है। तो ये सब फीचर जो है अब आपको यहाँ पे इसके अंदर देखने को मिलते हैं। ट्राई अगेन करेंगे तो आपके लिए और भी ये कॉपी इसको यहाँ पे जनरेट कर देगा एआई के थ्रू। आप देख पाएंगे बैकग्राउंड को ये चेंज कर देता है और किस तरीके से जो है सारी चीजें जो है एआई की काम करती है। देख पा रहे यहाँ पे बैकग्राउंड यहाँ चेंज हो गया है क्लाउड का।
पहले बैकग्राउंड कुछ इस ऐसा था, फिर ऐसा था और ओरिजिनल इमेज जो थी हमारी कुछ इस तरीके से, कुछ कुछ इस तरीके से इसने इसको एक्सपेंड किया है। तो ये काफ़ी सारे फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिले हैं। इवन यही नहीं, और भी आपको काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ मिल जाते हैं। जैसे आप क्रिएट में जाएँ तो आप इरेज में जाएंगे तो इरेज में भी जो है आपको ये मैनुअल मोड है, यानी कि स्टैंडर्ड मोड है। अगर आप प्रो मोड पे टैप करेंगे, देखिए प्रो मोड जो है यहाँ पे एक्टिवेट हो गया है। आप जैसे रिमूव पीपल पे करेंगे ऑटोमेटिकली जो है यहाँ पे ये सिलेक्ट कर लेगा और आपको बताएगा कि आपको कुछ चीज़ को रिमूव करना है, तो आप उसको यहाँ से रिमूव करते हैं। जैसे आप इरेज पे यहाँ पे टैप करेंगे ऑटोमेटिकली जो है यहाँ पे इरेज होगा। बट आप देख पाएंगे थोड़ा सा ब्लर आपको यहाँ पे देखने मिलता है। इस टाइम पे यहाँ पे एआई इरेजर जो है ठीक तरीके से काम नहीं कर रहा है। आप देख पाएंगे काफी अच्छे रिजल्ट आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिले हैं, बट ओवरऑल एआई एक्सपेंशन जो है काफी अच्छी तरीके से यहाँ पे काम करता हुआ आपको देखने को मिला है। तो ये काफी सारे फीचर्स आपको मिल रहे हैं। ब्यूटीफाई के अंदर भी आपको काफी सारे फीचर्स यहाँ मिलेंगे। जैसे बॉडी में आपको चेंजेस करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। ये देख पाएंगे आप बॉडी में आप चेंजेस करना चाहें तो वो भी अब आप यहाँ से कर सकते हैं। हेड में कुछ चेंजेस करना चाहें तो वो भी आप, आप यहाँ से ईजिली कर पाते हैं। ये देख पा रहे होंगे आप मॉडल में जो चेंजेस हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। इवन जो है शोल्डर में आपको चेंजेस करना चाहते हैं तो वो भी अभी आप यहाँ पे ईजिली कर सकते हैं। तो ये काफी सारे फीचर्स जो है अब आपको यहाँ पे इस नए टूल में गैलरी एडिटर में देखने को मिल रहे हैं। तो अब काफ़ी लोगों का ये क्वेश्चन होगा कि हम अपने फ़ोन में इसको यूज़ कर सकते हैं कि नहीं। तो, तो अगर आपके फ़ोन में इस तरह का मेनू का बटन यहाँ पे देखने को मिलता है और मैनेज प्लगइन्स का, देन आप इस नए फीचर को अपने फ़ोन के अंदर यूज़ करते हैं। सिर्फ आपको एक एपीके फाइल को डाउनलोड करना है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो ये वो एपीके फाइल है गैलरी एडिटर की, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप हमारे TELEGRAM CHANNEL पे जाके वहां से इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। अराउंड 151 एमबी की ये फाइल है। जैसे ही आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे और वापस गैलरी में जाएंगे तो आपको जो है मैनेज प्लगइन्स में यहाँ पे एक नया अपडेट आपको देखने को मिलेगा। आप उसको इंस्टॉल कर लेंगे और उसके बाद जो है ये सभी फीचर जो है एआई के आपके फोन के अंदर इंप्लीमेंट हो जाएंगे। ये सभी फीचर जो है आपको HyperOS 2.0 के अंदर और भी एडवांस लेवल के साथ आगे चल के आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो जल्दी जो है मैं HyperOS 1.5 का भी वीडियो ले आऊंगा, क्या क्या नए चेंजेस उसके अंदर देखने को मिले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।